IIT ISM दोरा भूमी अधिग्रहंड मामले में वनमेड़ा की ग्रामिनों ने घर बचाने के लिए उपायुक्त से लगाई गुहार IIT ISM निर्मान के लिए वनमेड़ा में भूमी अधिग्रहंड किया जा रहा है जिससे वहां के रहने वारे दरजनों ग्रामिन बेघर हो रहे हैं बेघर हो रहे ग्रामिनों ने उपायुक्त धनबात को अंचला अधिकारी के दोरा बुधवार को ग्यापन सौपा गया ग्रामिनों का कहना है कि IIT ISM दोरा चार दिवारी का निर्मान किया जा रहा है जबकि कुछ लोगों का रशीद कटा हुआ है एवं भवे मकान का निर्मान किया हुआ है जबकि विभाग का कहना है कि प्लांट संक्या seti3 सरकारी खाता की जमीन है तब कुछ लोगों का रसीद किस आधार पर काटा गया है जिनका रसीद कटा है उन सभी मकानों को नोटिस से वंचित किया गया है वहीं कुछ गरीब दलित कमजोर वर के लोगों को नोटिस देकर मकान ध्वस्त करने की प्रकिरिया की जा रही है एक ही प्लाट की जमीन पर दो तरह की नियम लागू किया जा रहा है अंचला दिकारी के द्वारा उपायुक्त से मेढा के ग्रामिनों ने कहा कि गरत धंग से जमीन की मापी करके बड़े लोगों को बचाया जा रहा है वैसे ही गरीब दलित और कमजोर लोगों को बचाया जाए ग्यापन सौपने वालों में मुन्ना शर्मा, दसरत रजक, मुकेश कुमार, सूरज कुमार, दीपादास के अलावे और भी ग्रामीन मजूद थे ये थी निर्सा से मुहम्मद आजाद की रिपोर्ट लेकिन हम लोग के आई सेंग काम के थूर हम लोग के तूर तोर दिया जा रहा है तो हमने स्रीव अपने घर को कम से कब वैवस्ता करने के लिए भी बोला गया ठीक है हमारा घर तोर दीजिए लेकिन हमारा कही वह बसा पहले कर देजिए उसके बात करीबों को उटाइए लेकिन उसके लिए भी यहां से कोई सुनवाई नहीं हुआ अरचा इसके दहट हम MLA के पास गय थे आज और बश्रीपतिनाजी के पास गय थे उसके पास हमने आवे हमाओ और खाओ अपने छतिने के सोजब छत नहीं रहेगा तो हमारे पास सुसाइड करने किसे और कोई रास्ता नहीं बचया कि रॉसन ते लाइंगे और हनुक सब आपस में आग लागा के मर जाएंगे यहां पास और यहीं पे मारें है कौन से जाए का प्रोब्लम है बन मे सब्सक्राइब करें हो रहा है ठीक हो के दनने बाइब